Good evening traders, hello everyone, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra Trading में। आज हम लोग जिस शेयर के ऊपर बात करने वाले हैं वो IDFC First Bank का शेयर है। हमने देखिए उसका target सजेस्ट किया था 36 और 38, वो कब तक आएगा उसके ऊपर हम लोग अपडेट लेंगे इस वीडियो में। और मैं आपको अपडेट देने वाला हूँ Mahindra Mahindra and finance share के ऊपर भी, तो वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। तो देखिए दोस्तों, पहले हम लोग Mahindra and Mahindra finance service limited के ऊपर ही जान लेते हैं। तो मैंने इस पे आपको जैसे target दिया था एक सौ उनतीस पे था, मैंने करंट वैल्यू पे बाई का बोला था और एक सौ छप्पन पे जा चुका है ये। तो एक बार इसमें प्रॉफिट बुक कर लीजिए क्योंकि 155 तक का target था इसमें, तो वो अचीव हो चुका है। और अगर target रिवाइज करना है तो उसका देख लेते हैं। आइए चार्ट में देखिए, अभी 156 पे बंद हुआ है, आज 158 तक ये शेयर गया है। मतलब मैंने आपको जो बोला था कि जुलाई के टाइम पे एक जो स्ट्रॉन्ग बना था इसका अप में, इसके क्लोज में 158 तक ये दो ही बार गया है तब से, जब से इसमें डाउनफॉल आई है मार्च से, तो अब वहां तक पहुंच चुका है। अगर आज इस आ, कल की मार्केट में या दो दिन की मार्केट में अगर इसको ब्रेक करके ऊपर जाता है तब तो ये रुकेगा नहीं, काफ़ी अच्छी मूवमेंट आपको इसमें दिख सकती है। तब 175 आना इसका आसानी से आपको आने वाले टाइम में दिखाई देगा। तो जो ऊपर पहले से बाई करके रखे हैं, काफ़ी टाइम से होल्ड करके रखे हैं, वो तो होल्ड करके चलें। और जो लोगों ने अभी मार्च में या मई में बाई किया था वो एक बार प्रॉफिट बुक कर लें ताकि उनको इतना ज़्यादा दिक्कत ना हो। अगर वो भी लॉन्ग टाइम के लिए रोकना चाहते हैं तो रोक सकते हैं क्योंकि शेयर बहुत अच्छा है। देखिए इसमें कोविड के चलते ही डाउनफॉल आई थी, तो इसमें अच्छी खासी रिकवरी आपको देखने को मिल सकती है। 175 पहला रहेगा, फिर 185, फिर 200 भी आपको आने वाले दिनों में दिखेगा इस शेयर में। चलिए आज के शेयर पे बात कर लेते हैं। तो देखिए IDFC First Bank का जो अभी रेट चल रहा है चौंतीस रुपये तीस पैसे चल रहा है। अच्छी मूवमेंट दिखाया है, मतलब अपनी रिकवरी रेट जो है इसका बढ़ चुका है। वैसे भी आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने इसको 36 का target दे रखा है, तो पहला 36 का है, दूसरा 38 का है, तो वो भी आने वाले टाइम में आपको जल्द ही अचीव होता हुआ दिखाई देने वाला है। अपनी अपकमिंग अर्निंग्स के पहले ही आ जाएगा। अपकमिंग अर्निंग्स देखिए 27 जनवरी को है, तो उससे पहले ही आ जाएगा। तो इसमें बन के चलिए। देखिए अभी जो ई एस पी माइनस में 2.90 है, मार्केट कैपिटल 191.158 बिलियन है, डिविडेंड ये कंपनी प्रोवाइड नहीं करती है। फाइनेंशियल कंडीशन में चेंजेस आए हैं, आपको बाकी सब तो पता ही है। नंबर ऑफ एम्प्लॉयज देखिए, शेयर होल्डर भी लगभग सेम ही है। एवरेज वॉल्यूम जो है वो शेयर का इंक्रीज हुआ है क्योंकि काफ़ी वर्सटाइल रहता है आजकल, तो इसमें अच्छी खासी मूवमेंट भी देखने को मिल रही है। तो 52 वीक लो जो है सैंतालीस रुपये पंचानवे पैसे है, 52 वीक लो जो है सत्तर रुपये पैंसठ पैसे है। देखिए इसमें इंडिविजुअल के बाय द्वारा बहुत गजब की शेयर की जो है सोल्ड हुआ है, तो उसकी जो वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा है, तो इसकी वजह से इसमें शेयर में बूस्ट अप जल्दी देखने को मिल सकता है। तो इंडिविजुअल वाला, इंडिविजुअल द्वारा सेल किया गया है, तो आपको इसमें मूवमेंट के चांसेस बनते हैं। और देखिए ब्रॉड किए जाते हैं तब भी वैल्यू इंक्रीज होती है, सोल्ड किए जाते हैं तो उसके दो पक्ष निकलते हैं कि इमोशनली उसको लोग कैसा लेते हैं। तो इसका अभी तक जितना दिख रहा है इसको प्लस पॉइंट में लिया है लोगों ने, तो ये आपके लिए अच्छी बात हो सकती है क्योंकि शेयर आज ग्रो किया है। आइए चार्ट देख लेते हैं इसका। तो देखिए ये जो चार्ट है अगर आप इसको नेक्स्ट ईयर के लिए देखें तो बहुत अच्छा बनाएगा। जैसे अभी करंट वैल्यू पे जो ट्रेड कर रहा है, तो अगर आप इसको करंट वैल्यू पे बाय करते हैं तो ये आपको आसानी से नेक्स्ट ईयर तक ये रिकवरी करके आपको अच्छा खासा target दिखाई देगा। जैसे इसमें उनतालीस रुपये नब्बे पैसे पे पहला target बन रहा है, फिर उसके बाद अड़तालीस रुपये पच्चीस पैसे पे, फिर पैंसठ रुपये पचास पैसे पे, पैंसठ कह रहा हूँ, सत्तावन रुपये पचास पैसे पे। आइए इसकी अभी जो करंट टेक्निकल कॉल और बाकी चीज़ों का निकल के आ रहा है कि आपको क्या करना चाहिए, बाई सेल या होल्ड। देखिए हम इसके जो मोस्ट पॉपुलर इंडिकेटर होते हैं मूविंग एवरेज, ऑसिलेटर, पिवटल, उससे रिजल्ट डिसाइड करते हैं। तो जो ओवरऑल कॉल निकल के आ रही है शेयर पे वो भी बाई की है। आप इसको बाई ऑन डिप करिए, जब नीचे रहता है तो इसको डिप में बाई करिए और इसका अच्छा खासा फायदा उठाइए क्योंकि काफ़ी शेयर ज़्यादा वर्सटाइल रहता है। Thanks for watching this video. अगर आपका इस शेयर से रिलेटेड या किसी शेयर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट में जरूर मेंशन करिएगा।